तो भाई आप सभी pf मेंबर्स के लिए एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन लेके हाजिर हो गया हूँ। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भी और आपको दिखाऊंगा भी कि अगर आप एक pf मेंबर हैं तो आप कैसे जान सकते हो, कैसे पता कर सकते हो कि आपका जो EPF wages है और ईपीएस जो वेजेज है वो कितना है। देखिए आपका जो बेसिक प्लस जो डीए रहता है उसमें से 12% आपका जो है PF Account में जमा हो जाता है और जो कंपनी 12% देती है उसमें से 8.33 जो है पेंशन यानी कि ईपीएस कंट्रीब्यूशन में यहाँ पर आ जाता है और बचा 3.67 वो यहाँ पर EPF में जो है जमा हो जाता है, यानी कि नियोक्ता शेयर में जमा हो जाता है। तो कैसे आप पता कर सकते हो, कैसे आप जान सकते हो कि आपका जो वेजेज है EPF wages वो कितना है और उसमें कितना अंशदान जमा हो रहा है, सही हो रहा है या फिर नहीं हो रहा। इसके साथ साथ eps wages भी आप पता कर सकते हो। तो वीडियो जो है काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है आप सभी pf मेंबर्स के लिए। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले हर बार की तरह नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं technology up. तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में या फिर लैपटॉप में कोई भी इंटरनेट ब्राउजर ओपन कर लेना है, जैसे कि गूगल क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया। जब ओपन कर लें तो आपको सर्च करना है EPF पासबुक। जब सर्च करेंगे तो epfo की जो ऑफिशियल जो वेबसाइट है पासबुक की वो आपके सामने आ जाएगी। ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो है passbook dot E P F India dot G O V dot I N. इसको ओपन कर लेना है। बाकी इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जैसे उसी लिंक पर आप प्रेस करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। देख सकते हो sign in EPF passbook and claim status, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन भारत। अब यहाँ पर आपको अपना 12 डिजिट का यूएन नंबर मेंशन करना है, यानी कि यूनिवर्सल अकाउंट नंबर। यहाँ पर पासवर्ड मेंशन करना है और यहाँ पर जो भी आपसे पूछता है उसका यहाँ पर सही में जवाब देके सही कैलकुलेट करके लॉगिन कर लेना है। जैसे सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगा उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का जो है इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सेलेक्ट मेंबर आईडी, यहाँ पर सेलेक्ट मेंबर आईडी और यहाँ पर please select at least one member ID, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको जिस भी pf मेंबर आईडी का पता करना है, जिस भी PF Account का आपको पता करना है, वो सिंपल आपको जो अपनी pf मेंबर आईडी सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे pf मेंबर आईडी सेलेक्ट करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको सामने जो है तीन ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पर आपको जो है एक ऑप्शन देखने को मिलेगा व्यू पासबुक न्यू ईयरली, इस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपकी जो है पासबुक की जो है कंप्लीट डिटेल, आपका जो pf का जो पैसा है कितना जमा हो रहा है, कौन से महीने में, कंप्लीट डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। और यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है EPF wages और यहाँ पर eps wages आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलिए मैं आपको कैलकुलेट करके भी बता देता हूं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए सेलेक्ट फाइनेंशियल ईयर, यहाँ पर आप जो है कौन से फाइनेंशियल ईयर का देखना चाहते हो, पता करना चाहते हो, वो अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। जब यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर जो है EPF wages यहाँ पर दिखा देगा और EPS wages यानी कि एम्प्लॉय पेंशन स्कीम का जो वेजेज है वो यहाँ पर दिखा देगा, यानी कि जो पेंशन में जो पैसा जमा हो रहा है, पेंशन कंट्रीब्यूशन में जो आपका अंशदान जमा हो रहा है, कितने वेजेज पर हो रहा है और जो pf में आपका अंशदान जमा हो रहा है वो कितने EPF Wages पर जमा हो रहा है। तो चलिए इनका यहाँ पर देखिए EPF Wages जो है वो ग्यारह हजार दो सौ है, तो ग्यारह हजार दो सौ जो है इसमें से बारह परसेंट यहाँ पर जमा हो रहा है एम्प्लॉय शेयर में। तो मैं आपको कैलकुलेट करके भी दिखा देता हूँ कैसे आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो ग्यारह हजार दो सौ, ठीक है, इसको गुना करते हैं बारह से और भाग दे देते हैं सौ से, तो यहाँ पर देखिए तेरह सौ चौवालीस रुपए। तो यहाँ पर देख सकते हो एम्प्लॉय शेयर तेरह सौ चौवालीस रुपए यहाँ पर सही जो है यहाँ पर जमा हो रहा है, कैलकुलेट कर लिया हमने। तो यहाँ पर तेरह सौ चौवालीस रुपए एम्प्लॉय शेयर में जो है कंट्रीब्यूशन जमा हो रहा है। अब यहाँ पर ये जो पेंशन कंट्रीब्यूशन में नौ सौ तैंतीस रुपए जमा हो रहा है वो आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो। तो EPS Wages जो है वो है वो भी जो है ग्यारह हजार दो सौ है, तो ग्यारह हजार दो सौ और जो है यहाँ पर जमा होता है एट पॉइंट थ्री थ्री, तो इसको गुना करते हैं एट पॉइंट थ्री थ्री से और भाग दे देते हैं सौ से, तो यहाँ पर निकल के आ रहा है नौ सौ बत्तीस रुपए, तो यहाँ पर नौ सौ तैंतीस रुपए, तो यहाँ पर देख सकते हो नौ सौ तैंतीस रुपए जमा हो रहा है। तो एट पॉइंट थ्री थ्री यहाँ पर जाता है और जो बचा थ्री पॉइंट सिक्स सेवन वो यहाँ पर एम्प्लॉयर शेयर में आ जाता है। तो यहाँ पर जो है ग्यारह हजार दो सौ का जो है इसको गुना करते हैं थ्री पॉइंट सिक्स सेवन और यहाँ पर भाग दे देते हैं सौ से, तो यहाँ पर आ गया चार सौ ग्यारह रुपये। तो यहाँ पर देख सकते हो एम्प्लॉयर शेयर में चार सौ ग्यारह रुपये है। तो इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हो, इस तरह से आप जो अपना EPF Wages और EPS Wages पता कर सकते हो। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि EPS Wages जो है वो मैक्सिमम पंद्रह हजार रुपए, पंद्रह हजार से ज़्यादा जो है EPS Wages नहीं हो सकता। और पंद्रह हजार जो वेजेज रहता है उस पर अगर आप एट पॉइंट थ्री थ्री से कैलकुलेट करेंगे, एट पॉइंट थ्री थ्री और भाग देंगे सौ से, तो बारह सौ पचास रुपये आएगा। तो यहाँ पर देखिए बारह सौ उनचास रुपये पॉइंट फाइव यानी कि बारह सौ पचास रुपये पेंशन कंट्रीब्यूशन में मैक्सिमम जो है बारह सौ पचास रुपये पेंशन कंट्रीब्यूशन में जमा हो सकता है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हो। अब जैसे कि यहाँ पर दो हज़ार इक्कीस बाईस का इनका चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पर दो हज़ार इक्कीस बाईस मैंने सेलेक्ट किया, तो यहाँ पर जो है अलग हो सकता है क्योंकि आपका जो है इंक्रीमेंट भी होता है, सैलरी बढ़ती है, तो इसी, इसी हिसाब से आपका वेजेज जो है इंक्रीज होता है। तो इनका जो है पुराने जो फाइनेंशियल ईयर में जो है इनका EPF Wages और EPS Wages जो है कम है, तो बाद में इनका जो है इंक्रीमेंट हो गई, इसी वजह से ज़्यादा वेजेज दिखा रहा था। तो वो आप देख सकते हो, अपनी सैलरी में भी आपको पता चल जाएगा। अब यहाँ पर देखिए EPF Wages इनका दस हज़ार दो सौ है, तो यहाँ पर दस हज़ार दो सौ और इसको करते हैं बारह से और यहाँ पर भाग दे देते हैं सौ से, ठीक है। तो यहाँ पर बारह सौ चौबीस रुपये निकल के आया, तो यहाँ पर देख सकते हो एम्प्लॉयर शेयर बारह सौ चौबीस रुपये और अगर यहाँ पर EPS Wages दस हज़ार दो सौ और इसको गुना करते हैं एट पॉइंट थ्री थ्री और भाग दे देते हैं सौ से, तो यहाँ पर निकल के आ रहा है आठ सौ उनचास रुपये पॉइंट सिक्स सिक्स, यानी कि आठ सौ पचास रुपये। तो यहाँ पर पेंशन कंट्रीब्यूशन में आठ सौ पचास रुपये और यहाँ पर एम्प्लॉयर शेयर में यहाँ पर देखिए दस हज़ार दो सौ, ठीक है, गुना थ्री पॉइंट सिक्स सेवन और भाग दे देते हैं सौ से और यहाँ पर आ रहा है तीन सौ चौहत्तर रुपये। तो यहाँ पर एम्प्लॉयर शेयर में तीन सौ चौहत्तर रुपये। तो इस तरह से आप पता कर सकते हो और मैंने आपको कैलकुलेट करके भी दिखा दिया। इस तरह से आप कैलकुलेट भी कर सकते हो, आप जान सकते हो आपका EPF wages और EPS wages कितना है। और यहाँ पर आप जो है सर्कुलर भी देख सकते हो। यहाँ पर जो है 2014 में सरकार ने जो है EPS wages को जो है 6500 से बढ़ाकर उसको जो है पंद्रह हजार रुपये कर दिया था।
तो आप भी जान सकते हो, आप भी पता कर सकते हो। मैंने आपको जो है कंप्लीट जानकारी दे दी और आपको जो है कैलकुलेट करके भी आपको दिखा दिया। आई होप ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन जो मैंने आप सभी के साथ शेयर करी आपको पसंद आई होगी। इसके बारे में आपकी क्या राय है, क्या फीडबैक है, हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिएगा। मिलता जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।